हेलो गाइस मैं हूँ हरमीत। आप सब लोग देख रहे हो HarmeetGamingZone। तो आज हम खेलने जा रहे हैं फ्री फायर गाइस। मैं मंडे को कोई चीज़ की वजह से मैं नहीं डाल पाया तो, तो मैं आज डाल रहा हूँ। तो मैं उतर चुका हूँ रिमनाम विलेज करके एक जगह पर, जहाँ पर बहुत सारे घर भी हैं, ब्रिज भी है। देखते हैं गन मिलती है कि नहीं, या तो पहले बंदे मिल जाते हैं। ठीक है, चलो अभी मैं फ़िलहाल के लिए मुझे मिल गई है शॉर्ट गन। ये कौन सी शॉर्ट गन है मेरे को तो पता नहीं है। फार्मस मिल गई मेरे को। अब क्या है यहाँ पर? ओके, मुझे ए आर एम ओ मिल गई है। आगे निकलते हैं, कोई घर के अंदर जाके ढूंढते हैं कि ये गन मिलती है कोई और तो ठीक है, वरना यही गन चलानी पड़ेगी हमें। अभी के लिए मुझे मिल गई है ट्रीटमेंट गन। तो गाइस मैं यहाँ पर बैठा हूँ, मेरे को लगता है यहाँ पर कोई बंदा है पर नहीं है। आगे बढ़ते हैं, फिर घर के अंदर चलते हैं। यहाँ पर देखते हैं क्या मिला मुझे। मुझे मिल गई है एम फोर ए वन, मैं ले लेता हूँ। और यहाँ पर क्या है, पी नाइन्टी नहीं चाहिए। ओके गाइज, यह मिल गई है मेरे को एम पी फाइव और मैं ले लेता हूँ S M G M O. Okay तो गाइज सामने बंदा है और मैं उसे ऐसा मारूंगा आप लोग बोलोगे वाह। पर गाइज हेडशॉट तो नहीं लग पाया, कोई बात नहीं। आगे देखते हैं अभी बंदा है कि नहीं यहाँ पर। मुझे मिल गई है एम पी फोर्टी, मैंने ले ली थी। अब जाके देखते हैं इसके बैकपैक में क्या है, मीन्स इसके लूट क्रेट में क्या है। इसके लूट क्रेट में कोई ख़ास चीज़ है नहीं। एक्समेट है वो ले लेते हैं, और कुछ है नहीं खास। तो अपन निकलते हैं आगे। मैं सोच रहा हूँ यहाँ से निकलते हैं गाइस, क्योंकि यहाँ पर कुछ अच्छे चीज़ भी नहीं है, ना ही कोई अच्छे बंदे मिल रहे हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। यहाँ से ले लेता हूँ मैं ए के फोर्टी सेवन और निकलते हैं आगे। ठीक है गाइस, अभी भी कोई बंदा नहीं मिल रहा है, तो मैं सोच रहा हूँ निकल ही जाते हैं यार। <clears throat> तो मैं यहाँ से कूद जाता हूँ पानी के अंदर ताकि मैं तैर सकूँ। तो गाइस मैंने कट कर दिया था और मेरे सामने मेरे को ऐसा लग रहा है कि यहाँ पर बहुत सारे बंदे हैं गाइस। तो मैं आ गया हूँ बाहर। तो फिर गाइस अब मैं सोच रहा हूँ कि मैंने एक बंदे को तो देखा ही था, ये रहा एक बंदा। ठीक है गाइस, इसे मार देते हैं फटाक से। यार ये कहाँ गायब हो गया? ओ भाई यार ये कहाँ टपक गया? अरे यहाँ पर कोई पोर्टल है क्या? अरे दूसरा बंदा आ गया गाइस। क्या था यार, ये कपड़े चेंज करने गया था क्या? ओके गाइस, मैंने मार चुका है उसे हेडशॉट के साथ में। और अभी दूसरा वाला बंदा कहाँ पर गायब होगा पता ही नहीं चला गाइस। आगे बढ़ते हैं, फिर से बंदों को ढूंढते हैं। यहाँ से मैं आ चुका हूँ बाहर, यहाँ से कूद तो सकते हैं नहीं हम लोग। तो गाइस मैं सोच रहा हूँ आगे बढ़ते हैं, और वो जो बंदा था गायब हो गया था कहीं से, तो पता नहीं कहाँ गया, उसे ढूंढते हैं जाकर। चले उसे ढूंढते हैं गाइस। यहाँ से मैं आगे निकलता हूँ और फिर मैंने देखा कि यहाँ पर गाइस एक और बंदा है। ओके गाइस, तो आगे बढ़ते हैं हम लोग, देखते हैं बंदा है कि नहीं गाइस। फिर मैं आगे जा रहा हूँ और जाते रहता हूँ, पर मुझे मिल चुका है एक मशरूम। खा लेते हैं इसे फटाफट ताकि हमारी इम्यूनिटी बढ़ जाए। तो मैं ऊपर जाता था और मैंने देख लिया एक बंदा, और ये वही बंदा है जो गायब हो गया था। कहाँ से टपका किसी को नहीं पता गाइस, आपको पता है बता दीजिए। पता नहीं कैसे निकल गया कहाँ से, पता नहीं। एक और देखते हैं अभी बंदा कहाँ से आएगा या तो गाइस मैंने कट कर लिया है और मैं आ चुका हूँ बीमा शक्ति ये स्ट्रीप करके कोई तो जगह है। तो गाइस मुझे सामने दिख रहा है एक बंदा, उसे मारेंगे हेडशॉट। तो गाइस उसे हेडशॉट मारने के बाद मैं चलता हूँ ड्रॉप के उधर और देखते हैं कोई अच्छी सी गन मिल जाए और मिल जाए तो मज़ा ही आ जाएगा गाइस। यहाँ पर बहुत सारे बंदे, पहले मैं सोच रहा हूँ गाड़ी डिस्ट्रॉय कर देता हूँ ताकि ये लोग फटाक से दौड़ ना जाए। ठीक है गाइस, यहाँ से मैंने कर दिया गाड़ी डिस्ट्रॉय और मेरे पीछे एक और बंदा है, इसे भी दे दिया मैंने हेडशॉट। हेडशॉट मारने के बाद हम चलते हैं ड्रॉप के यहाँ पर, और ड्रॉप के वहाँ पर जाने के बाद मैं यहाँ से फिर निकल जाऊँगा क्योंकि गाइस मुझे करना है booyah chicken chicken winner dinner, oh sorry winner winner chicken dinner, मैं क्या बोल रहा हूँ। ठीक है गाइस, ये मेरे पास है एक स्केट बोर्ड, ये उड़ता भी है। तो मैं यहाँ आ चुका हूँ, मेरे को कुछ नहीं मिला, एक मिल गई है एम टू फोर नाइन। ये है मशीन गन जिसमें सौ गोली जाती है एक साथ में, मज़ा आ जाएगा ना गाइस। तो मैं सोच रहा हूँ ऊपर चलते हैं क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है कि ऊपर भी एक बंदा होगा, क्योंकि मैंने देख लिया था उसका खोपड़ा। तो गाइस ऊपर में एक और बंदा है, जैसे कि मैंने आपको बताया था। इससे तो हेडशॉट बहुत सही लग रहा है गाइस, क्या ही बताऊं मैं, ऐसे ऐसे हेडशॉट मारूंगा।
अरे यार, इसके पास भी कोई कुछ नहीं है गाइस। आगे बढ़ते हैं, बंदों को ढूंढते हैं और देखते हैं क्या होगा। तो गाइस मुझे यहाँ पर एक बंदा नहीं मिला। ग्लू वॉल तो कम से कम मिल ही गई है, मज़ा आ गया। यहाँ पर क्या है, कुछ भी नहीं। ये क्या है, परांग, वाव। तो गाइस मैं यहाँ से नीचे उतर जाता हूँ, देखता हूँ यहाँ पर एक बंदा है कि नहीं। पहले मैं खा लेता हूँ मशरूम, सेहत के लिए ज़रूरी है ना। तो गाइस मैंने खा लिया मशरूम और मेरे सामने बहुत सारे बंदे गाइस मैंने कट कर दिया था, टेंशन मत लेना। यहाँ पर दो दो बंदे हैं, दोनों को मार दिया मैंने एक साथ में। और एक और बंदा है गाइस, मज़ा आ गया, ग्यारह किल। इस बार तो करूँगा मैं बुया। ओके, मेरी गन किसने ले ली? ठीक है गाइस, यहाँ से देखते हैं इसके पास कौन सी गन थी। ओके, मेरे सामने भी अभी बहुत सारे बंदे गाइस। ये रहा एक बंदा, इसे हेडशॉट देने के बाद वहाँ पर एक और बंदा है। चलो गाइस देखते हैं।
फिर तू आऊँगी तो आपा।
तो के गाइस मैं चलता हूँ आगे और बंदों को टपकाता हूँ। तो मैं सोच रहा हूँ कि मैं वो जो राइट वाला टावर है, ये रहा, वहाँ पर जाके बैठ जाता हूँ। पर मुझे ऐसा लग रहा है क्योंकि यहाँ पर एक और बंदा है और उसने मुझे डैमेज दे दिया। ठीक है गाइस, डैमेज तो बहुत कम है पर मेरे को अभी वो दिख नहीं रहा है कहाँ पर है, और वो दिख गया मेरे को। अब तो इसे टपकाना ज़रूरी होगा। और ये एक और जन को मार रहा है, इसे पहले टपकाते हैं, उसके बाद उसको भी टपकाएंगे क्योंकि हमको करना है बूया। ठीक है गाइस, अब मैं सोच रहा हूँ बैठ के थोड़ी कैंपिंग कर लेते हैं ये टावर के ऊपर। चलो ऊपर चढ़ते हैं गाइस। मैं सोच रहा हूँ यहीं से मैं बीस पच्चीस किल कर लेता हूँ। जस्ट जोकिंग। मेरे हो चुके हैं फोर्टीन किल्स और छः जन अलाइव है मेरे को जोड़कर। ठीक है गाइस, अभी मैं नीचे उतर चुका हूँ क्योंकि मुझे चाहिए बंदे। I want to kill them. तो मैं सोच रहा हूँ इसकी लूट ले लेता हूँ, क्या है इसके पास, कोई अच्छी चीज़ है कि नहीं। तो गाइस मुझे मिल गई है एक लेवल थ्री हेलमेट जो बहुत अच्छा है, हमको हेडशॉट से बचाएगा। तो गाइस वहाँ पर एक और बंदा है। ओके गाइस इसे भी टपका दिया है, हमारे हो गए पंद्रह किल। वाओ, मज़ा आ गया।
अब देखते हैं क्या होता है। और फिर मैं सोच रहा हूँ क्या करूँ गाइस, क्योंकि मेरे को एक बंदा नहीं मिल रहा यार। आज मैं स्कारल को ही छोड़ देता हूँ, क्योंकि स्कारल आज मेरा मन नहीं है, क्योंकि मशीन गन मिल गई है मेरे को, that is M two four nine. और मेरे सामने बंदा है, अरे मर जा यार प्लीज़, मर जाना, मर जा प्लीज़। ओके गाइस, इसे भी टपका दिया, सोलह किल, मज़ा आ गया यार। आगे बढ़ते हैं स्केट बोर्ड के साथ। यार एक और बंदा मिल गया मेरे को। आज मेरे को लगता है आज तो बूया हो ही जाएगा गाइस। और किल कर दिया। इसके बाद हम खेलेंगे एक क्लैश स्क्वाड। तो गाइस ये रहा एक और बंदा, इसे टपकाना होगा। तो गाइस इसे टपकाने के बाद मैं चलता हूँ पत्थर के पीछे, और एक और बंदा है, यह लास्ट बंदा है राइट। इसे थोड़ा अलग तरीके से मारेंगे हम। तो ख़त्म करते हैं यार, टाइम पास हो रहा है। तो गाइस हमने कर लिया है बूया। गाइस इसी बात पे एक लाइक तो बनता है, सब्सक्राइब करना मत भूलना। किया हुआ है तो थैंक यू सो मच. अगर कर दोगे तो आपको ऐसे ही लवली कंटेंट्स मिलते रहेंगे। तो गाइस मैं आ चुका हूँ क्लैश स्क्वाड के अंदर। ये कौन सा मैप है I don't know guys, ये मैं पहली बार खेल रहा हूँ। तो मैं ये टायर के ऊपर से जंप करता हूँ और मैं नीचे टपक गया। मुझे ऊपर जाना था यार, नीचे नहीं टपकना था मुझे। क्यों नहीं समझते तुम लोग। तो के गाइस अब देखते हैं बंदे आते कहाँ से हैं और जाते कहाँ से हैं गाइस। ओके तो गाइस मुझे ये लोग ने दे दिया है इतना डैमेज, इतना डैमेज कि मैं ऑलमोस्ट टपकने, ओ भाई what hacker, seriously मैं कवर के अंदर हूँ और वो लोग ने मेरे को टपका दिया। वेट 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 गाइस, ये तो कोई हैकर ही कर सकता है। तो मेरे को लगता है यहाँ पर कोई हैकर है भाई, हेल्प मी प्लीज़ यार। अब गाय का हेल्प करोगे जब टपका ही दिया है मेरे को पूरी तरह से। तो गाइस मुझे लगता है ये लोग कुछ खाक नहीं कर पाएंगे, खुद टपक जाएंगे। तो मैं सोच रहा हूँ कट कर देता हूँ, अगले मैच अगले राउंड में बताता हूँ क्या हम लोग जीते कि वो लोग जीत गए। Three two one go guys. वो लोग जीत गए थे बहुत अच्छी तरह से। वो लोग ने हमको इतना मारा इतना मारा क्या ही बताऊँ यार। कंट्रोल्स क्यों नहीं चल रहे? ओ यार कंट्रोल्स चल जा। ओके गाइस चल गया यार। मैं कब से कंट्रोल्स दबा रहा था, चल ही नहीं रहा था, क्या हो गया था पता नहीं गाइस। मैंने ले लिया है मिनी उजी, ये पता नहीं कहाँ से नाम रखा है ये लोग ने। मुझे लगता है पबजी का दे के रखा होगा। पबजी में भी पहले उजी थी और मेरे को दोनों तरफ से मार रहे हैं, एक को टपका दिया और दूसरा अपने ऊपर रश कर रहा है गाइस, इसे भी टपकाना होगा। ओके गाइस इसे टपका दिया गाइस। ये मिनी उजी तो बड़ी उजी से भी कमाल की है। वेट भाई क्या बचे हम लोग चार एचपी से।
सीरियसली सिर्फ़ चार एचपी था गाइस मज़ा आ गया। तो ओ भाई मैं कहाँ से टपक गया? मैं मरा कैसे? कोई बात नहीं गाइस फिर भी हम जीत गए हैं ये राउंड और इसमें मैं बन चुका हूँ एमवीपी तो हम आ चुके हैं राउंड थ्री के अंदर। इसमें मैं ले लेता हूँ एक और वेक्टर और डबल वेक्टर के साथ धमाल मचा देंगे हम। तो अभी मेरे पास नौ सौ रुपये है। मैं सोच रहा हूँ कि अभी हम लोग ग्लू वॉल्स ले लेते हैं गाइस क्योंकि नौ सौ रुपये का क्या अचार डालेंगे हम लोग। जस्ट जोकिंग तो गाइस अभी ये स्टार्ट हो चुका है मैच। ये मैच भी हमको जीतना होगा, क्योंकि हमको इस वीडियो के अंदर दो दो बूया करना है, एक क्लैश स्क्वाड के अंदर और एक बरमूडा के अंदर। बरमूडा के अंदर तो हम लोग ने कर दिया था, क्लैश स्क्वाड के अंदर करना है। ओ भाई बच गए। यार, आज मेरी किस्मत बहुत अच्छी है, मैं बार बार बचता ही रहता हूँ, बचते रहता हूँ गाइस। पिछले राउंड में तो चार एचपी से बच गया था, मज़ा आ गया था वो राउंड के अंदर। अब भी गाइस मेरे मेरे बंदों को किसी ने टपका दिया। चलो जाते हैं यहाँ पर, ढूंढते हैं बंदों को, कहाँ है ये? ओ भाई एक और को टपका दिया। ए तूने टपकाया मेरे दोस्तों को, मैं तुझे टपका दूँगा, गोरा बंदर। तो गाइस यहाँ पर कुछ ढंग की चीज़ें नहीं है भाई, इसके बाद बहुत ढंग की चीज़ें है भाई। ग्लू वॉल भैया भैया छः ग्लू वॉल हो चुकी है मेरे पास। गाइस मैं सोच रहा हूँ ये लोग के ऊपर एकदम रश करके मारेंगे टपाटप। यहाँ पर एक बंदा था जो स्नाइपिंग कर रहा था हमारे ऊपर, पर इसको मेरे दोस्त ने टपका दिया। गाइस मेरा दोस्त टपकने वाला है, चलो इसकी हेल्प करते हैं। ओके ये रहा एक टपका हुआ बंदा, इसे टपका दिया है मैंने, ख़त्म कर देते हैं गाइस। और मुझे लग, ओ भाई डैमेज, ओ ग्लू वॉल लग जा गाइस, ग्लू वॉल लग चुका है। मैं जाता हूँ परमानेंट कवर के पीछे। ये परमानेंट तो है नहीं, टेम्परेरी है। ग्लू वॉल हमेशा टेम्परेरी कवर है, तो थोड़ा ध्यान से यूज़ कीजिएगा उसे। ये बंदा मर जा प्लीज़, प्लीज़ मर जा ब्रो। तो गाइस मैंने एक और लगा दिया ग्लू वॉल और मुझे मेडिकिट मारनी होगी। मुझे ऐसा लग रहा है गाइस हम मर जाएँगे क्योंकि पीछे से एक जोन आ रहा है और वो बंदा ना बहुत सही कवर में है। मेरे को लगता है अपने को नीचे जाना होगा फटाक से गाइस, क्योंकि हम लोग सिर्फ थोड़ी देर के मेहमान हैं, हम मरने वाले हैं गाइस। ओ यार डैमेज दे रहा है, डैमेज दे रहा है गाइस, बहुत बुरी हालत है यार, दिल धड़क रहा है, दुख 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 दुख, मरने वाले हैं गाइस हम लोग, मरने वाले हैं भाई, मरना मत प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़। नीचे कूद जाता हूँ। ओ भाई सीरियसली What what is going on हाँ मैं कैसे मरा भाई? चलो कोई बात नहीं है। ओ वेट फिर से मैं एक ही वेक्टर ले पाया। यार I don't want to play this game ठीक है गाइज़ मैं सोच रहा आपको अगले राउंड तक लेके जाता हूँ लास्ट राउंड में, क्योंकि गाइज़ अगर मैं यहाँ से कट नहीं करता तो वीडियो हो जाती बहुत ही ज़्यादा लंबी और बंदे यहीं पर है, एक वॉल लगानी होगी हमें। तो गाइज़ वॉल लगाने के बाद मैं यहाँ से छुपके से इसके ऊपर रश कर देता हूँ गाइज़ ये होता है पीछे से हमला गाइज़ इसी बात पे एक लाइक तो बनता है, सब्सक्राइब करना मत भूलना। सब्सक्राइब कर दोगे तो आपको ऐसे ही लवली कंटेंट्स मिलते रहेंगे। तब तक के लिए tata bye bye, love you all guys, bye.